सुनीता आज भी जब काम करके घर लौटी, उसके दोनों बच्चे फिर से आइसक्रीम की जिद करने लगे। आप कितने दिनों से बोल रहे हो कि आइसक्रीम लाओगे, पर आप एक भी दिन आइसक्रीम नहीं लाए।
माँ, तुमने बोला था कि तुम हमें आइसक्रीम खिलाओगी, पर आज भी तुम आइसक्रीम नहीं लेकर आई।
हाँ वो आज गर्मी बहुत थी, धूप भी बहुत तेज थी, इसलिए मैं जल्दी जल्दी आ गई। मैं भूल गई। अच्छा ठीक है, कल मैं ज़रूर लाऊँगी हम्म? सुनीता की ज़िंदगी में बहुत दुख थे। दो साल पहले सुनीता के पति रघु ने उसे तलाक दे दिया और किसी औरत से शादी कर ली। तब से सुनीता अपने बच्चों को अकेले ही पाल रही थी। घरों में जाकर काम करना और जो पैसे मिलते उससे घर का किराया और ज़रूरी खर्च सब कुछ थोड़े पैसों में करना पड़ता था। और इस महीने तो उसे ज़्यादा परेशानी हो गई, क्योंकि इस महीने सुनीता की तबीयत बहुत खराब थी। उसे काफ़ी दिनों तक बुखार रहा, जिस वजह से वो काम पर काफ़ी दिन तक छुट्टी पर रही और उसके पैसे भी कट गए। साथ ही उसके तीन घर भी छूट गए। अब सुनीता को एक नया घर मिला था जहाँ से महीना पूरा होने पर पैसे मिलने थे। इस वजह से सुनीता बहुत परेशान थी। बच्चे रोज़ाना ही आइसक्रीम के लिए बोल रहे हैं, पर मैं उन्हें कैसे कहूँ कि मेरे पास इस महीने बिल्कुल भी पैसे नहीं है। मैं उनके लिए आइसक्रीम कैसे लाऊं?
सुनीता, क्या बात है, किराया देने खुद नहीं आया जाता बार बार मुझे ही आना पड़ता है।
हीरा लाल जी, इस बार किराया देना बहुत मुश्किल हो रहा है। बस एक महीने और रुक जाओ। अगले महीने मुझे पैसे मिलेंगे तो मैं सबसे पहले आपका किराया ही दूँगी। इस महीने तबीयत ठीक नहीं थी, इस वजह से मेरे बहुत घर छूट गए। बस थोड़े दिनों की परेशानी है, मैं आपको किराया दे दूँगी।
मेरा क्या है, कर्ज चढ़ रहा है, तुझे ही इकट्ठे देने पड़ेंगे पैसे। मैं तो तेरे बच्चों पर तरस खाकर तुझे रहने के लिए जगह दे रहा हूँ। कोई और होता तो कब का घर से निकाल चुका होता। मुझे बहुत किराएदार मिल रहे हैं जो अच्छे पैसे देंगे। बस एक महीना और रुकूँगा। अगर नहीं दिया किराया तो मैं अगले महीने आकर सामान बाहर फेंक दूँगा।
मकान मालिक गुस्से में बोलता हुआ चला गया। सुनीता को सब तरफ़ की चिंता थी। वो अपने बच्चों का भी मन नहीं मार सकती थी, पर अभी वो मजबूर थी। उसे एक महीने का इंतज़ार करना था। सुनीता काम पर पहुँची तो उसकी मालकिन उससे बोली, सुनीता, आज राशि का बर्थडे है। ये थोड़ी सी चॉकलेट है, अपने बच्चों के लिए लेती जाना। उसने स्कूल में बांटी थी। ठीक है मालकिन, मैं लेती जाऊँगी। सुनीता काम करके घर जाने लगती है। मालकिन, थोड़ी बर्फ़ मिलेगी? बच्चे ठंडा पानी मांग रहे थे। हाँ रुक देती हूँ। और वो चॉकलेट मेज पर रखी है, वो भी उठा ले। अरे, बर्फ़ ऐसे पिघल जाएगी। रुक, मैं तुझे जिप वाला बैग देती हूँ, उसमें बर्फ़ पिघलेगी नहीं। सुनीता की मालकिन उसे बर्फ़ और चॉकलेट एक बैग में रखकर दे देती है। सुनीता घर आती है तो बच्चे उससे फिर से वही सवाल करते हैं।
माँ, आप आज फिर हमारे लिए आइसक्रीम नहीं लाई। गर्मी में आइसक्रीम का बहुत मन करता है।
माँ, ये चॉकलेट किसने दी? ये चॉकलेट मालकिन ने दी है और देखो मैं तुम्हारे लिए बर्फ़ भी लाई हूँ। अभी मैं ठंडा ठंडा पानी दूँगी।
माँ, ये तो गर्मी से पूरी पिघल गई है। ये चॉकलेट नहीं खाई जाएगी।
रुको, इसमें बर्फ़ है। मैं एक काम करती हूँ, आज तुम्हें अपने हाथों से डेयरी मिल्क चॉकलेट की आइसक्रीम बनाकर खिलाऊँगी। डेयरी मिल्क चॉकलेट की आइसक्रीम? जल्दी से बनाओ ना माँ, मैं तो सोच रही हूँ कि डेयरी मिल्क चॉकलेट की आइसक्रीम कितनी टेस्टी होगी। कोशिश कर रही हूँ, बन जाए तो अच्छा है।
सुनीता देखती है डेयरी मिल्क चॉकलेट पिघल चुकी थी। घर में थोड़ा दूध रखा था। सुनीता ने एक कटोरे में सारी चॉकलेट, दूध और थोड़ी चीनी मिलाई और उसका एक घोल तैयार कर लिया। चुटकी भर नमक डालकर सुनीता ने उस बर्फ़ में एक डिब्बी में वो घोल डालकर कुछ देर के लिए रख दिया। थोड़ी देर के बाद बर्फ़ जिस बैग में रखी थी, उसमें से सुनीता ने वो डिब्बे निकाली और उसे खोलकर देखा तो वो हैरान रह गई। डेयरी मिल्क चॉकलेट की बहुत ही बढ़िया ठंडी ठंडी आइसक्रीम जम चुकी थी। आइसक्रीम देखकर दोनों बच्चे बहुत खुश हुए। सुनीता ने बच्चों को आइसक्रीम दी और खुद भी खाई तो उसे सचमुच अपने हाथों की बनाई डेयरी मिल्क चॉकलेट की आइसक्रीम बहुत पसंद आई। अचानक सुनीता के दिमाग में एक योजना बन जाती है। अगर मैं ऐसे ही डेयरी मिल्क चॉकलेट की आइसक्रीम बनाकर बाज़ार में बेचूं तो मेरी थोड़ी बहुत कमाई तो शुरू हो ही जाएगी। दिन में मालकिन के घर काम करने की और शाम को आइसक्रीम बेच लूँगी। मुझे पैसों की ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए मुझे काम ज़्यादा करना ही होगा। सुनीता ने मन बना लिया था कि उसे अब शाम के समय आइसक्रीम का काम करना है। सुनीता ने अपनी जान पहचान की एक सहेली से थोड़े पैसे उधार लिए और सामान खरीद कर एक ठेला लगा लिया। सुबह के समय सुनीता काम पर जाती तो आइसक्रीम जमने के लिए छोड़ देती और शाम को जब आइसक्रीम जम जाती तो सुनीता उस आइसक्रीम का ठेला बाज़ार में लगाती। अब धीरे धीरे सुनीता की डेयरी मिल्क चॉकलेट आइसक्रीम लोगों को पसंद आने लगी। इस वजह से सुनीता का काम और बढ़ गया और उसने अगले महीने अपना किराया भी आसानी से दे दिया। सुनीता को और मेहनत करनी थी, पर एक दिन जब वो शाम के समय अपने ठेले पर आइसक्रीम बेच रही थी, तभी उसका पति जिससे उसका तलाक हो चुका था वो आ जाता है।
क्या बात है? मेरे जाने के बाद तो तूने आइसक्रीम का ठेला शुरू कर दिया। तेरे पास इतने पैसे कहाँ से आए? कहीं तूने किसी मालदार से शादी तो नहीं कर ली?
तुम ये बकवास करने के लिए मेरे ठेले पर आए हो, अब मेरा तुमसे कोई रिश्ता नहीं है। मेरा और तुम्हारा तलाक हो चुका है। चुपचाप यहाँ से चले जाओ, वरना मैं आस पड़ोस के लोगों को इकट्ठा कर लूँगी।
अच्छा अब तू अपने पति को पिटवाएगी।
पति? कौन सा पति? तुम्हारा मेरा अब तलाक हो चुका है, मेरा तुमसे कोई रिश्ता नहीं है।
तो कुछ भी कह ले, पर मैं कल तेरे ठेले पर फिर आऊँगा और जितनी भी कमाई की है, उसमें से थोड़े पैसे मुझे दे, मुझे ज़रूरत है। और मैं जानता हूँ तू मुझे पैसों के लिए मना नहीं कर सकती।
सुनीता का पति रघु शराब के नशे में था, इसलिए वो उसे बोलकर चला जाता है। सुनीता थोड़ा घबरा गई थी कि अगले दिन फिर रघु उसे तंग करने ना आ जाए, और यही हुआ। रघु उसके ठेले पर आ गया और उससे ज़ोर ज़बरदस्ती करके गले से पैसे निकालने लगा। ये क्या कर रहे हो? ये कोई ज़ोर ज़बरदस्ती है। मैंने कह तो दिया कि मेरा तुमसे अब कोई वास्ता नहीं। सुनीता का पति रघु ज़बरदस्ती उसके पैसे छीन रहा था। तभी आसपास के दुकानदार सुनीता की मदद के लिए आगे आ गए। उन्होंने रघु को अच्छा सबक सिखाया और धमका भी दिया।
बहन, चिंता मत करो, ये अब तुम्हें बिल्कुल तंग नहीं करेगा।
अरे, ये कोई ज़बरदस्ती है? जब तलाक हो गया, सारा रिश्ता खत्म हो गया तो तू यहाँ पर इसके काम को बिगाड़ने क्यों आए है? अभी के अभी चला जा, नहीं तो पुलिस में खबर कर देंगे हाँ।
तुझे तो देख लूँगा। हट, निकाले यहाँ से, आ मत जाइयो।
रघु पिटकर वहाँ से चला जाता है।
बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। बहन, अगर ये तुम्हें तंग करेगा तो हम खड़े हैं। हमारे होते हुए ये तुम्हें कुछ नहीं कह सकता।
आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया भैया। बड़ी मुश्किल से मैंने ये काम शुरू किया ताकि मैं अपने बच्चों की अच्छे से परवरिश कर सकूँ। तुम आराम से काम करो, हम सब तुम्हारे साथ हैं सुनीता। हम तुम पर और बच्चों पर कोई आँच नहीं आने देंगे। उस दिन के बाद सुनीता ने सुबह का काम छोड़ दिया और पूरी तरह अपनी डेयरी मिल्क चॉकलेट आइसक्रीम के काम में लग गई। गर्मियों में सुनीता की बहुत कमाई हुई। सुनीता की मजबूरी की कहानी सुनकर बहुत से लोग उसकी मदद को आए और उन्होंने सुनीता के ठेले पर जाकर उसका इंटरव्यू लिया और उसके वीडियो को सोशल मीडिया पर डाल दिया, जिससे सुनीता की कमाई में और बढ़ोतरी हुई। सुनीता की मेहनत रंग लाई और उसकी डेयरी मिल्क चॉकलेट आइसक्रीम के चर्चे दूर दूर तक फैल गए। पुष्पा सुबह से ही गुस्से में बैठी थी, तभी उसका पति उमेश सब्ज़ियाँ लेकर आ जाता है।
पुष्पा, ये ले हरी सब्ज़ी ले आया हूँ। जल्दी से बना दे, मुझे काम के लिए देरी हो रही है।
ये तुम क्या रोज़ाना लौकी उठा लाते हो? तुम्हें और कोई सब्ज़ी नहीं मिलती क्या? जब देखो लौकी की सब्ज़ी बनाते रहो। एक तो वैसे ही गर्मी में मेरा दिमाग खराब हो रहा है। सबके घर में कूलर एसी होता है, हमारे घर में ये पंखा चलता रहता है, वो भी मरियल सा। बहू, तू बेकार में ही उमेश के साथ लड़ रही है। अरे लौकी गर्मियों में फ़ायदा करती है, ठंडी होती है। हाँ हाँ आप तो ऐसे कह रही हो माँ जी जैसे लौकी में एसी लगा हो। पुष्पा बहू, फालतू का गुस्सा छोड़ो। देखो उमेश अकेला कमाने वाला है। एक तो घर चला रहा है, इतना खर्चा कर रहा है। ऊपर से तुम उसके ऊपर और दबाव डालती हो। ये बात ठीक नहीं है। हरी सब्ज़ी खाना तो अच्छी बात है और लौकी लौकी तो बहुत फ़ायदा करती है। आज तुम लौकी ही बनाओ, मेरा भी बहुत मन है। पुष्पा सड़ा सा मुँह बनाकर लौकी छिलने लगती है। उस दिन लौकी की सब्ज़ी बन जाती है। अक्सर ही उमेश सब्ज़ी बनाने के लिए लौकी ले आता था। इस वजह से पुष्पा हमेशा गुस्से में रहती थी। एक दिन पुष्पा बाज़ार से कुछ सामान ले रही थी, तभी उसे उसकी सहेली हेमा मिल गई और वो ज़बरदस्ती पुष्पा को अपने साथ घर ले गई। क्या यार कभी कभी तो हम सहेलियाँ मिलती हैं और फिर मेरा घर बाज़ार में ही है तो मेरे घर आए बिना तू कैसे अपने घर जा सकती है? रुक, मैं एसी चलाती हूँ, तू एसी की ठंडी ठंडी हवा में बैठ, तब तक मैं तेरे लिए मिल्क शेक बना कर लाती हूँ। अच्छा तेरे घर में एसी लगा हुआ है? हाँ हमारे घर में तो एसी बहुत पहले से लगा हुआ है। क्यों, तेरे घर में नहीं है क्या? हाँ वो था पर खराब हो गया। अब मैंने नया ऑर्डर किया है, एक नए डिज़ाइन का, वो कुछ दिनों में आ जाएगा।
अच्छा चल, मैं तेरे घर आऊँगी ना तो तू मुझे अपने एसी की हवा दिखाना। मैं भी तो देखूँ तूने कौन से नए डिज़ाइन को ऑर्डर किया है। मैं अगले हफ़्ते ही तेरे घर आऊँगी। पुष्पा उस समय तो झूठ बोल देती है, पर वो बहुत टेंशन में थी कि अगले हफ़्ते हेमा उससे मिलने आएगी तो उसके घर में तो एसी है ही नहीं। वो तो बहुत शर्मिंदा हो जाएगी। उसे पता था कि उमेश अभी भी उसको एसी लेकर ही नहीं देगा, क्योंकि उसके पास इतने पैसे नहीं है। पुष्पा के दिमाग में उलझन चलती रही। एक शाम पुष्पा जब रसोई में खाना बनाने का इंतज़ार कर रही थी तो उमेश फिर से लौकी ले आया। तो पुष्पा का पारा सातवें आसमान पर चढ़ गया। हाँ हाँ कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। मुझे पता है मुझे लौकी ही बनानी है। लौकी ठंडी होती है, लौकी गर्मियों में फ़ायदेमंद होती है, लौकी हरी सब्ज़ी होती है। ये सब माजी उपदेश मुझे पहले ही देती रहती हैं। अब फिर दे देंगी। इसलिए आज मैं कुछ बोलूँगी नहीं। तुम ये लौकी रखो और यहाँ से चले जाओ।
अच्छा तुम तो बहुत समझदार हो गई हो। तुम्हें तो लौकी के बहुत सारे गुण पता है। चलो ठीक है, फिर जल्दी से बना लो। मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है।
पुष्पा गुस्से में तो थी ही। उसने चाकू उठाया और ज़ोर से लौकी पर मारा। लौकी के टूटकर दो हिस्से हो गए। पर ये क्या, लौकी में से धुआँ निकलने लगा और उस धुएँ में से एक सुंदर सी परी प्रकट हुई। पुष्पा उस परी को देखकर घबरा गई। तुम कौन हो और इस लौकी में कैसे आई? मैं एक परी हूँ। परी लोक से पृथ्वी लोक पर घूम रही थी। एक राक्षस से बचने के लिए मैं इस लौकी में छुप गई थी, पर यह लौकी बाज़ार में बिकने के लिए चली गई। मैं सबके सामने बाहर नहीं आ सकती थी, इसलिए मैं डरकर इस लौकी में ही छुपी रही। आज तुमने मुझे इस लौकी से आज़ाद किया है। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। कहो, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ? क्या तुम मुझे कुछ भी दे सकती हो? हाँ तुम मुझसे कुछ भी मांगो। अगर तुम मुझे कुछ देना चाहती हो तो मुझे एक नया एयर कंडीशनर दे दो। मेरी फ्रेंड आने वाली है और मेरे घर पर एसी नहीं है। मैंने अपनी सहेली को बोला था कि मैं नए डिज़ाइन का एसी खरीद रही हूँ, पर वो जब आएगी और देखेगी कि मेरे घर पर तो कोई एसी है ही नहीं तो वो मेरा बहुत मज़ाक बनाएगी, मेरा झूठ पकड़ा जाएगा। झूठ बोलना बुरी बात होती है, पर तुमने मेरी मदद की है, इसलिए मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगी, पर एक शर्त है, आज के बाद तुम कभी भी झूठी शान दिखाने के लिए झूठ नहीं बोलोगी। हाँ मैं वादा करती हूँ, मैं कभी झूठ नहीं बोलूँगी। तो ठीक है, मैं तुम्हें एक नए डिज़ाइन का जादुई लौकी का एसी बना कर देती हूँ। ये देखो। देखते ही देखते वहाँ रखी दूसरी लौकी एक बड़ा आकार ले लेती है और बहुत सुंदर जादुई लौकी का एसी बनकर तैयार हो जाता है। पुष्पा को लौकी का एसी देकर वो परी वहाँ से गायब हो जाती है। पुष्पा घर में सबको एसी चलाकर दिखाती है। लौकी के एसी में से ठंडी ठंडी हवा आ रही थी। घर में बच्चे भी बहुत खुश थे क्योंकि गर्मियों में उन्हें एसी की ठंडी हवा जो मिल गई थी। पुष्पा अपनी सास और पति को सारी बात बताती है। वो दोनों भी हैरान रह जाते हैं कि ये जादू कैसे हो गया।
पर जो भी हुआ था अच्छा हुआ था। गर्मियों में सबको राहत मिल गई थी। अब रात को सब एसी की ठंडी ठंडी हवा में सोते थे। इस एसी की एक खासियत और थी कि ये जादुई था, इसलिए इसका कोई बिजली का बिल भी नहीं था, क्योंकि ये बिजली के बिना चलता था, यानी कि जादू से। पुष्पा अपनी सहेली को भी सच्चाई बता देती है कि किस तरह से लौकी में से परी निकली और उसने उसे ये एसी दिया। अरे हेमा, तू तो अभी आई थी और अभी कहाँ जा रही है? वो, मुझे बहुत ज़रूरी काम आ गया है, मैं फिर कभी आऊँगी। अरे बहू, तुम्हारी सहेली इतनी जल्दी क्यों चली गई? माँ जी, मैं जानती हूँ ये कहाँ गई है। ये उसी दुकान पर लौकी खरीदने गई है, जहाँ से पिंकी के पापा लाए थे। <laughs> पुष्पा और उसकी सास ज़ोर से हंस देती है। पुष्पा का अंदाज़ा सही था। हेमा वहाँ से सीधा उसी सब्ज़ी वाले की दुकान पर जाती है। हेमा के मन में लालच आ गया कि वो भी कोई लौकी काटे तो शायद उसमें से कोई परी निकल आए। पर हेमा हाथ मलती रह गई। उसने लौकी की कितनी ही बोरियाँ मंगा ली और लौकी को काट लिया कि शायद किसी में तो परी बाहर आएगी। पर किस्मत हर समय हर किसी का साथ नहीं देती। यही सच है, किस्मत कभी कभी चमकती है। शायद पुष्पा की किस्मत उस दिन बहुत अच्छी थी, जो उसके हिस्से में वही लौकी आई जिसमें से वो परी निकली और उसने पुष्पा की वो इच्छा पूरी कर दी जो शायद उसकी इस गर्मी और आने वाली कुछ गर्मियों तक पूरी नहीं होने वाली थी।